हेलो गाइज, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब के चैनल में। और दोस्तों, अगर आपके पास POCO M3 का फ़ोन है और दोस्तों आपके फ़ोन पे यहाँ पे जब भी आपको कोई कॉल करता है तो फिर यहाँ पे आपको जो फ़ोन का स्क्रीन है वो यहाँ पे बंद होने लगता है। तो बार बार बंद होता है गाइज़ यहाँ पे कॉलिंग टाइम में ये प्रॉब्लम आपको अगर देखने को मिलती है तो इस वीडियो में गाइज़ मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन पर यहाँ पे सेटिंग को ओपन करना है। सेटिंग को ओपन कर लीजिए। उसके बाद फिर यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको एप्लीकेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो फिर यहाँ पे आपको सिस्टम ऐप सेटिंग पे जाना है। यहाँ पे दोस्तों आने के बाद आपको यहाँ पे कॉल सेटिंग का ऑप्शन आएगा, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। और उसके बाद यहाँ पे आपको इनकमिंग कॉल सेटिंग का ऑप्शन आएगा, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो फिर यहाँ पे आपके सामने ये वाला सेटिंग आता है प्रॉक्सिमिटी सेंसर करके। तो यहाँ पे आपको इस वाले ऑप्शन जो है आपके फ़ोन में अगर इनेबल रहता है कुछ इस तरीके से तो आपको उसको डिसेबल कर देना है। अगर ये ऑप्शन आपके फ़ोन पर इस तरीके से इनेबल रहता है दोस्तों तभी ये जो प्रॉब्लम है वो यहाँ पे आपको देखने को मिलती है। तो आप इसको डिसेबल कर दीजिए। फिर आपके फ़ोन में जब कॉल आएगा तो यहाँ पे आपका जो स्क्रीन है वो यहाँ पे बंद हो रहा था, बार बार प्रॉब्लम आ रही थी, तो ये प्रॉब्लम आपको देखने को नहीं मिलेगी। तो इसी तरीके से आपको जो है इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। तो गाइज़ अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो चलिए गाइज़ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।